अब यह जो है ना यहां पर देखिए यह जो average आया हुआ है अगर आप इस पर conditional formatting apply करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे आप यह देखते हैं conditional formatting पर चलते हैं और यहां पर आप highlight करना चाहते हैं तो यहां से highlight करा सकते हैं जैसे अगर किसी student को 75% से ज़्यादा मिला है तो उनको highlight करन चाहते हैं तो लगा सकते हैं इसको तो यह यहां पर click कर दीजिए अब यहां पर 44.3333 ऐसे कुछ करके आ रहा है इसको मैं हटा देता हूँ ठीक है और अब यहां पर average सबका रेकी रहें कैसे आया हुआ है तो यहां पर मैं कर देता हूँ 50% ठीक है क्या करता हूँ 50% कर देता सिंगल अगर column की बात करें तो उसमें अपनाई कर सकते हैं